उधारन 6 प्रश्ण एक 7 मीटर चौड़ी सडक एक वृत्ताकार बगीचे को घेरती है बगीचे की परीधी 352 मीटर है मार्ग का छेत्रफल ग्याद कीजिए इस प्रश्ण में हमें ऐसे वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल ग्याद करना है जिसकी चौड़ाई 7 मीटर है और वह एक वृत्ताकार बगीचे को घेरता है चित्र में देखें यदि हम बाहे वृत्त के छेत्रफल में से अन्ता वृत्त के छेत्रफल को घटा दें तब हमें वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल ग्याद हो जाएगा इसके लिए हमें सबसे पहले दोनों वृत्तों की त्रिज्याएग ग्याद करनी होगी तो चलिए सबसे पहले हम ले लेते हैं वृत्ताकार मार्ग की बाहे त्रिज्या इसे हम यदि लें आरवन मीटर और वृत्ताकार मार्ग की अन्तह त्रिज्याद ले लेते हैं आरवन मीटर इसके साथ ही हमें बगीचे की परीधी भी दी गई है बगीचे की परीधी बराबर है तीन सो बावन मीटर तो हम लिख सकते हैं टू पाई आरटू बराबर तीन सो बावन दो गुनित पाई का मान रगदें बाईस बटे साथ गुनित आरटू बराबर तीन सो बावन तब आरटू बराबर होगा तीन सो बावन गुनित साथ बटे दो गुनित बाईस यदि ग्यारा के पहाड़े से इसे काटें तो हमें मिलेगा ग्यारा दुनि बाईस और यहाँ पर ग्यारा तीन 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 और ग्यारा दुनि बाईस याने बट तीन बार पुना दो के पहाड़े से इसे हल करें तो दो एकम दो और ये कटेगा सोला बार तो हमें प्राप्थ हुआ है 16 गुणित 7 बटे 2 जो कि आगे और हल हो सकता है तो हम कर लेते हैं 2 एकम 2, 2 अठे 16 याने की आटू का मान हमें प्राप्थ हुआ है 56 मीटर आंत्रिक प्रितिकी त्रिज्या हमें प्राप्थ हुई 56 मीटर तो वृत्ताकार मार्ग की बाहत्रिज्या कितनी होगी वृत्ताकार मार्ग की बाहत्रिज्या बराबर होगा आटू धन सडक की चोड़ाई जो की दी गई है 7 मीटर और आटू का मान हमें कितना प्राप्थ हुआ है 56 मीटर तो 56 बराबर हुआ 63 मीटर अब हम वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल ग्याद कर सकते हैं तो होगा वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल बराबर बाह वृत्त का छेत्रफल रिण अन्तह वृत्त का छेत्रफल याने की पाई आरवन का वर्ग माइनस पाई आरटू का वर्ग इससे हम लिख सकते हैं पाई कोश्टक में आरवन का वर्ग माइनस आरटू का वर्ग आरवन और आरटू का मान रख लेते हैं तो हमें मिलेगा 63 का वर्ग माइनस चपन का वर्ग अब पाई का मान यदि हम रख लें तो होगा 22 बटे 7 और इसे सरल करने के लिए हम यहां सर्वसमिका का प्रयोग भी कर सकते हैं तो हम इसे किस प्रकार से लिखेंगे 63 धन 56 गुणे 63 रिंड 56 हमने यहां कौन सी सर्वसमिका का प्रयोग किया है ए का वर्ग रिंड B का वर्ग बराबर A रिंड B गुणे त ए धन B चलिए इससे हमें क्या प्राप्त होगा 22 बटे 7 गुणेत 119 गुणेत 7 जिसका मान होगा 2618 वर्ग मीटर इस प्रकार हमें मार्ग का छेत्रफल प्राप्त हुआ है 2618 वर्ग मीटर 2618 वर्ग प्राप्त 2618 वर्ग मीटर